नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में मैं बताऊंगी कैसे हम घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से बड़ा सा ट्रैवल बैग बना सकते हैं। बहुत ही आसान है ये ट्रैवल बैग और देखिए बहुत बड़ा है, काफ़ी जगह है, काफ़ी इसमें देखिए आप कपड़े एक साथ रख सकते हैं। अंदर की तरफ एक बड़ा सा पॉकेट मैंने इसमें लगाया है जिसमें कि आप मोबाइल वगैरह या फिर पैसे वगैरह रख सकते हैं। इसके अलावा सामने की तरफ एक पॉकेट है और दो पॉकेट साइड में है। देखिए एक इस साइड में है और ऐसा ही पॉकेट बैग के दूसरे साइड में भी है। ये वेलवेट का कपड़ा है, ये फैब्रिक और ये कलर लोगों को बहुत पसंद आता है तो अक्सर लोग डिमांड करते हैं। तो इससे पहले भी आपने मेरे कई वीडियो में इस कपड़े से बना हुआ बैग देखा होगा, लेकिन डिज़ाइन सबके बिल्कुल अलग-अलग हैं। sofa cover बनाने के लिए जो कपड़ा आता है, जो फैब्रिक आता है, उसी से मैं ये बैग बना रही हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। ये बड़ा सा जो पीस है इसको मैंने पहले से क्विल्ट किया हुआ है। ये देखिए अस्तर नीचे, बीच में फॉर्म और ऊपर ये मेन फैब्रिक है। इसको स्क्वायर शेप में तीनों को मिला के मैंने क्विल्ट कर लिया है। तो ये देखिए क्विल्टिंग करने के बाद इसका जो मेज़रमेंट है वो है फोर्टी इंच। क्विल्टिंग करने के पहले जब मैंने कपड़े की कटिंग की थी तो वो दो इंच एक्स्ट्रा मैंने रखा था, फोर्टी टू इंच रखा था, लेकिन तीनों को मिला के सिलने के बाद ये दो इंच कम हो गया, फोर्टी इंच हो गया है। और चौड़ाई है इसकी ट्वेंटी वन इंच, इसलिए आप जब भी कपड़े कटिंग करें दो इंच एक्स्ट्रा रख के काटें। अब सबसे पहले हम इसमें ऊपर की तरफ ये पॉकेट लगाएंगे। पॉकेट की जो लंबाई है वो है टेन इंच और इसकी चौड़ाई है nine inch. Nine by ten का ये एक पीस लेना है। ये पॉकेट हम इसका बनाएंगे बैक के ऊपर की तरफ। अब ये जिप इसमें लगाना है, ये टेन इंच लंबा ये जिप है। अब इसको देखिए पहले कपड़े को सीधा और ये जिप को उल्टा रख के इस तरह से सिलाई करेंगे। तो ये देखिए इसको मैंने सिल लिया है। अब इसको देखिए इस तरह से पलटते हुए ऊपर से ये प्रेस स्टिच करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिल लेंगे। तो ये देखिए प्रेस स्टिच भी मैंने कर लिया है इसमें। ये तो ऊपर का पॉकेट हो गया। इसी तरह का पॉकेट हमें अंदर के लिए भी रेडी करना है जो बैग के अंदर लगेगा। तो ये सिर्फ एक पीस ये अस्तर का मैं ले रही हूँ जिसका मैं अंदर की तरफ ये पॉकेट बनाऊंगी। इसकी लंबाई टेन इंच है और चौड़ाई इलेवन इंच है। इलेवन बाई टेन का ये एक पीस हमें लेना है। और ये जो जिप है इसको देखिए इस तरह से रख के हम सिलाई करेंगे। पहले कपड़े को सीधा जिप को उल्टा रख के सिल लेना, फिर पलट के ऊपर से प्रेस स्टिच करना है। जैसे कि ऊपर वाले पॉकेट में हमने जिप को लगाया था, इसमें जैसे लगाया था ना वैसे इसमें भी लगाना है। तो ये देखिए दोनों में पॉकेट में जिप मैंने लगा लिया है, दोनों पॉकेट में जिप लग गया है। पहले हम ये ऊपर की तरफ पॉकेट लगा लेते हैं। तो ये जो कपड़ा है इसको हम क्या करेंगे, बिल्कुल बीच से फोल्ड करते हुए इस तरह से इसका सेंटर निकालेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल सेंटर में बिल्कुल बीचों बीच ये मैंने निशान लगा लिया है। अब जो हमने मार्क किया है, निशान लगाया है ना, वहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ हम सेवन इंच पे इस तरह से मार्क करेंगे। तो ये देखिए सेवन इंच पे ये मार्क मैंने कर लिया है।
अब ये जो पॉकेट है इसको लेंगे और इसको भी बिल्कुल बीच से फोल्ड करते हुए इसका भी सेंटर हमें निकाल लेना है। तो ये देखिए पॉकेट का भी सेंटर मैंने निकाल लिया है। अब ये इसका जो सेंटर जो हमने ये निशान लगाया है और जो बैग में निशान लगाया है दोनों को इस तरह से देखिए मिलाते हुए और फिर चारों तरफ से हम इसको सील लेंगे। नीचे की तरफ आप हल्का सा इसको फोल्ड करके सीलें। ये देखिए इस तरह से हल्का सा मोड़ते हुए तब नीचे की तरफ सीलें। बाकी दोनों साइड में मोड़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसके ऊपर बेल्ट लगेगा। तो ये देखिए ये चारों साइड से मैंने इसको सील लिया, नीचे की तरफ थोड़ा सा फोल्ड करके मैंने सीला है। तो ये ऊपर का पॉकेट हमारा रेडी हो गया है। अब इसी तरह से हम अंदर की तरफ पॉकेट लगाएंगे। तो ये देखिए इसको भी ऐसे बीच से फोल्ड करके सेंटर में मार्क करना है इस तरह से। और ये जो पॉकेट है इसको भी इस तरह से बीच से फोल्ड करके सेंटर में इसके हम मार्क करेंगे। अब जहाँ से हमने ये बैग में मार्क किया है जहाँ पर बीच में, वहाँ से ऊपर की तरफ से नीचे सेवन इंच पे मार्क करेंगे। अब ये देखिए पॉकेट को इस तरह से रखते हुए अंदर की तरफ जो पॉकेट लगेगा उसको हम ये तीन साइड से हमें इसको फोल्ड कर लेना है। हल्का सा तीनों साइड से मोड़ते हुए तब सी लेंगे इसको। देखिए इस तरह से तीनों साइड मोड़ के फिर इसको हम पूरा पॉकेट को चारों तरफ से सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए ये पॉकेट अंदर की तरफ भी मैंने लगा लिया है। तो दोनों पॉकेट लग गया है, ऊपर का जो बैग के ऊपर पॉकेट है और अंदर की तरफ जो पॉकेट है दोनों हमने लगा लिया है। अब लगाएंगे हम इसमें बेल्ट। तो ये थ्री मीटर लंबा बेल्ट है, तीन मीटर का ये बेल्ट हमें लेना है। अब इसको बिल्कुल बीच से फोल्ड करना है इस तरह से, और बीच से फोल्ड करते हुए देखिए एकदम बीच में इसके हम मार्क करेंगे इस तरह से। तो ये बीचों बीच मैंने निशान लगा लिया है बेल्ट में। अब ये जो बैग है ना इसको भी देखिए इस तरह से बीच से हमें फोल्ड करना है और इसके भी बीच में हमें देखिए इस तरह से सेंटर निकाल के मार्क कर लेना है इस तरह से। तो ये देखिए बैग में और बेल्ट में दोनों में ये बीचों बीच मैंने निशान लगा लिया है। अब ये जो दोनों निशान हमने लगाए ना इसको क्या करना है, देखिए दोनों को इस तरह से आपस में मिलाते हुए और फिर हम ये बेल्ट को बैग में जोड़ेंगे। ये जो किनारा है ना ये बिल्कुल बीच में आना चाहिए इस तरह से, और ये इसका ये जो दूसरा किनारा है वो इसके ऊपर इस तरह से रखते हुए हमें इसको सील लेना है। और ये देखिए हल्का सा ये दोनों साइड इसको मोड़ के तब बेल्ट को हमें सीलना है। और ये पॉकेट के ऊपर ही बेल्ट आना चाहिए इस तरह से, और जहाँ तक ये पॉकेट है वहीं तक हम इसको सीलेंगे। तो आप चाहें तो इसमें पहले पिन लगा सकते हैं, यहीं तक हमें सिलना है जहाँ तक कि ये पॉकेट है, यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ सेवन इंच छोड़ के यहीं तक बेल्ट को हमें सिलना है। अगर आप इस तरह से पिन लगा लेंगे ना तो बेल्ट लगाना बहुत ही आसान रहता है, फटाफट आप मशीन से इसको बेल्ट को सिल सकते हैं।
कपड़ा, अस्तर, फोम और ये बेल्ट मिला के काफ़ी मोटा हो गया। थोड़ा पिन लगाने में देखिए दिक्कत आ रही है। इस तरह से ये पिन ये बीच में भी हम लगा लेंगे। अब ये देखिए पॉकेट के ऊपर ही ये बेल्ट आना चाहिए, जैसे कि जो पॉकेट का किनारा है वो बिल्कुल ढक जाए। अब यहीं तक हमें सिलना है, जहाँ तक ये मैंने ये पिन लगाया है यहीं तक हम इसको सिलेंगे। अच्छी तरह से मैंने इसमें पिन अप कर लिया है और अब इसको सिलना है। ये देखिए यहाँ से इस तरह से सिलते हुए बीच में जहाँ पर हमने सिलाई की वहाँ पर चलाते हुए इस तरह से नीचे तक सिल लेना है। इसी तरह से दूसरी साइड भी हम सिल लेंगे। तो ये देखिए ये बेल्ट को मैंने बैग में अटैच कर लिया है, सिलाई कर लिया है। ये काफ़ी मजबूत सा ये बैग बनने वाला है। अब बेल्ट लगाने के बाद इसमें हम जिप लगाएंगे। तो ऊपर की साइड देखिए कपड़े को सीधा और जिप को उल्टा रख के हमें सिल लेना है। तो ये मैंने इस तरह से सिल लिया है। अब इसको ये देखिए ये जो है इसको अंदर की तरफ इस तरह से करते हुए और जिप को ये सीधा करते हुए हम इसके ऊपर एक सिलाई करेंगे। यहाँ से यहाँ तक पूरा सिल लेंगे इसको। तो ये देखिए ये प्रेस स्टिच भी मैंने कर लिया है। ये ऊपर की तरफ देखिए सिलाई कर लिया है, जिससे कि जिप खोलते समय बंद करते समय फंसेगा नहीं कपड़ा इसमें। अब ये जिप का जो दूसरा साइड है उसमें हम ये कपड़े का दूसरा साइड दोनों मिला के सिलाई कर लेंगे इस तरह से। यहाँ से यहाँ तक इसको हमें सिल लेना है। तो ये देखिए ये मैंने इसको दूसरा साइड भी जो जोड़ लिया है इस तरह से। अब ये जिप बीच से हम बिल्कुल अलग कर देंगे और इसको देखिए इसको भी इस तरह से सीधा करते हुए इसके ऊपर भी हमें प्रेस स्टिच कर लेना है। तो यहाँ से यहाँ तक हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे। तो ये देखिए ये इसके ऊपर भी मैंने ये प्रेस स्टिच कर लिया है। अब इसमें हम रनर डालेंगे। देखिए इस तरह से रनर को हमें डाल लेना है। बहुत ही आसान होता है रनर को डालना। एक दो बार आप डालेंगे तो आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि कैसे रनर को डालते हैं। ये देखिए इस तरह से ये एक रनर मैंने डाल लिया, दूसरा रनर दूसरी साइड से डालना है। पहले एक साइड लेंगे, फिर ये देखिए दूसरा साइड का ये जिप रनर में इंसर्ट करके देखिए इस तरह से हमें डाल लेना है। तो ये दोनों रनर मैंने डाल लिया है इसमें। अब ये बैग तो लगभग हो गया है, बस इसका किनारा जो है साइड का पार्ट हमें इसमें जोड़ना है। तो ये बैग को हम उल्टा कर लेते हैं पहले।
ये बैग को मैंने उल्टा कर लिया है। अब इसके साइड में जो हमें लगाना है वो भी पीस को हम तैयार कर लेते हैं। तो ये दो पीस मैंने क्विल्ट करके रखा हुआ है, दोनों को अस्तर और फोम लगा के ये सिलाई कर लिया है मैंने। दोनों एकदम बराबर हैं। इसकी जो लंबाई है वो है ट्वेल्व इंच और चौड़ाई इसकी ट्वेल्व इंच है। इसकी भी लंबाई और चौड़ाई बारह इंच है, यानी कि ट्वेल्व इंच। अब हम इसमें पॉकेट बना लेते हैं पहले। तो ऊपर की तरफ से ये थ्री इंच पे हमें इस तरह से निशान लगा लेना है। अब ये ऊपर की तरफ से नीचे थ्री इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब इसको हमें यहीं से कट करना है। तो ये देखिए इसको मैंने कट कर लिया है। अब इन दोनों के बीच में हमें जिप को लगाना है। तो पहले दूसरा पीस है उसको भी बिल्कुल इसी तरह से इसी नाप का हम कट कर लेते हैं। तो ये दोनों पीस को मैंने ये ऊपर की तरफ से ये कट कर लिया है। अब इसमें हम जिप लगाएंगे। तो ये देखिए वैसे ही जैसे कि हमने बैग में जिप को लगाया था वैसे ही लगाना है। कपड़े को सीधा और जिप को उल्टा रख के पहले इस तरह से हम सिल लेंगे, फिर पलट के ऊपर से प्रेस स्टिच कर लेंगे, फिर दूसरा हिस्सा जोड़ के उसके ऊपर भी प्रेस स्टिच करेंगे। देखिए मैं आपको एक पॉकेट ये देखिए जिप लगा के दिखा रही हूँ। ये एक साइड मैंने सिल लिया है। अब ये प्रेस स्टिच भी कर लिया मैंने। अब ये दूसरी साइड में जिप के दूसरा हिस्सा जोड़ लेंगे कपड़े का। तो ये देखिए ये मैंने इसको जिप को लगा लिया है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरे वाले पीस में भी जिप को हमें लगा लेना है। अब इसमें हमें पॉकेट बनाना है। तो बिल्कुल इसी नाप का ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का इस तरह का ये अस्तर लेना है, ये पीस लेना है हमें, और इसको हम रख के चारों साइड सिल लेंगे। तो ये हमारा ये साइड वाला पॉकेट रेडी हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से जो दूसरा वाला पीस है उसमें भी हम ये ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का ये कपड़ा इस तरह से रख के चारों तरफ से सिल लेंगे। तो ये देखिए ये पॉकेट मेरा ये साइड वाला रेडी हो गया है। ये कपड़ा और ये अस्तर दोनों मिला के मैंने सिलाई कर ली है। तो ये साइड वाला पीस भी रेडी हो गया है बैग का। अब इसे हमें बैग में अटैच करना है। तो ये देखिए ये जो पॉकेट है इसको हम लेंगे, साइड वाला जो पीस इसको लेंगे और बीच से फोल्ड करते हुए और ये सेंटर में हमें मार्क करना है इस तरह से। बिल्कुल इसी तरह से जो दूसरा वाला पीस है उसमें भी हम बिल्कुल सेंटर में बीच में निशान लगा लेंगे इस तरह से। अब इसमें निशान लगाने के बाद जो हमारा बैग है ना उसमें भी हम बिल्कुल सेंटर में मार्क कर लेंगे, निशान लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से मिलाते हुए बिल्कुल बीच में निशान हमें लगा लेना है इसमें भी।
तो ये देखिए, ये सेंटर में मैंने दोनों साइड ये मार्क कर लिया है, पॉकेट में भी और ये जो साइड वाला पीस है उसमें भी मार्क कर लिया है। अब हम इसको इसमें जोड़ेंगे। ये देखिए, ये जो इसमें हमने मार्क किया है ना बिल्कुल बीच में, उसको हम क्या करेंगे, ये जहाँ बैग में नीचे की तरफ मार्क किया है दोनों को मिलाते हुए इसमें हम पिन लगा लेंगे पहले, ताकि ये सिलते समय इधर उधर ना बिल्कुल बराबर सिलाई हो इसकी। अब ये ऊपर की तरफ जो जिप है उसको और ये जो पॉकेट में हमने ये जो निशान लगाया है इसको सेंटर वाला जो निशान है दोनों को मिलाते हुए इस तरह से हमें पिन अप कर लेना है। पहले तो हम ये दोनों साइड का सिल लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक इसको सिल लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक इसको सिल के फिर चारों साइड सिलेंगे। चाहे तो आप एक साथ ही चारों साइड सिल लें, लेकिन बहुत लोग नया नया जो बैग बनाते हैं उनके लिए इस तरह से बनाना आसान रहेगा। तो ये दोनों साइड मैंने सिल लिया है। अब ये किनारे का ये दोनों साइड हमें सिलना है, तो यहाँ से यहाँ तक इसको सिल लेंगे। तो ये देखिए चारों साइड मैंने सिल लिया है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरा वाला जो साइड पीस है उसको हम बैग में अटैच करेंगे। तो ये जो निशान हमने लगाया है ऊपर की तरफ सेंटर में उसको और ये जिप को मिलाते हुए हम इसमें पिन लगा लेते हैं। और ये नीचे की साइड जो बैग में बीच में हमने मार्क किया है और ये जो पॉकेट में साइड पीस में उस दोनों को मिलाते हुए इस तरह से हम पिन अप कर लेते हैं। अब इसको चारों तरफ से हम सिलाई कर लेंगे। देखिए इस तरह से बराबर रखते हुए सिल लेना है। ये चारों साइड से सिल लेंगे। तो ये देखिए चारों साइड से मैंने इसको सिल लिया है। बहुत ही आसानी से ये बैग बन गया है और बहुत बड़ा बैग बना है। अब इस बैग को मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ कि कितना सुंदर लग रहा है। कोना वगैरह इसका अच्छी तरह से निकाल के हम इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए कितना बड़ा और कितना सुंदर सा ये बैग बन के तैयार हुआ है। जिसको भी ये बैग आप बना के दिखाएंगे सबको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.